PHIR WAHI RAAT। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ राजेश खन्ना जी की मूवी के बारे में। ये एक थ्रिलर किस्म की मूवी थी, 1980 में आई थी ये मूवी। और इस मूवी की खास बात है, इसके जो डायरेक्टर थे वो डैनी थे और ये इनकी पहली और आखिरी मूवी थी एज ए डायरेक्टर। और इसमें ये विलन के रोल में भी थे और साथ में राजेश खन्ना के साथ इसमें हीरोइन थी किम, जो कि डिस्को डांसर, जो मिथुन चक्रवर्ती की सुपरहिट मूवी थी, उसमें हीरोइन थी। तो अगर आप किम के फैन हैं और किम को किसी एक अच्छी मूवी में देखना चाहे तो इसमें देख सकती है। इसमें मेन हीरोइन है किम, साथ में अरुणा ईरानी भी इसमें सेकंड हीरोइन है, इनका भी इसमें अच्छा रोल है। थोड़ा सा मैं आपको इसके प्लॉट के बारे में बताऊं तो इसमें दिखाते हैं कि किम को कुछ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है और उसको अपनी मरी हुई आंटी के सपने आते हैं, जिससे वो डर जाती है, घबरा जाती है। और राजेश खन्ना इसमें एक साइकेट्रिस्ट है, तो राजेश खन्ना के पास इलाज के लिए लेके जाते हैं और उसके बाद उसके बाद कहानी में कई ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं। भूत प्रेत का भी इसमें है और साथ में एक मर्डर मिस्ट्री भी ये बन जाती है। तो मैं आपको आगे स्टोरी के बारे में कुछ नहीं बताऊंगा, थोड़ा बहुत मैंने आपको अंदाजा दिया है। मूवी बड़ी है, मूवी देख के मजा आता है। मुझे इसका जो प्लॉट है, जिस तरीके से डायरेक्ट किया है, प्रेजेंट किया है, वो बहुत बढ़िया लगा और पूरी तरह ग्रिपिंग है, आप इसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। और एक और जो इसमें खास बात है कि जो इस टाइप की, अ, सस्पेंस थ्रिलर हॉरर टाइप की मूवीज होती है, तो उसमें जब राज खुलते हैं, जैसे जैसे आगे बढ़ती है, तो क्या वो कहानी और मूवी लॉजिकल है कि नहीं है, तो वहां पर ये मूवी मेरे को अच्छी लगी, पसंद आई, क्योंकि लॉजिकल इसकी स्टोरी लाइन प्लॉट है और जो भी कुछ दिखाती है तो रियलिस्टिक है। आप सोच सकते हैं कि ऐसा हो सकता है, मतलब आप ये नहीं कि जबरदस्ती का ही फिल्मी बहुत कुछ दिखा दिया हो, उस टाइप से नहीं है। तो वो मेरे को प-, बात पसंद आई। और एक्टिंग वाइज भी राजेश खन्ना तो बढ़िया एक्टर है ही, पर बाकियों की भी एक्टिंग इसमें अच्छी है। डैनी इसमें नेगेटिव रोल में बहुत जमे हैं और किम के साथ अरुणा ईरानी का भी इसमें पूरा प्रॉपर रोल है, अच्छा उनकी लेंथ है रोल की, तो उन्होंने भी अच्छा काम किया है। और ओवरऑल मैं इस मूवी को रिकमेंड करूंगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा मुझे अगर इसमें कोई कमी नजर आई तो मुझे इसमें क्लाइमैक्स में कमी लगी कि उसमें राजेश खन्ना और डैनी का एक फाइट सीक्वेंस है, तो मुझे लगा उसकी जरूरत नहीं थी, वो जबरदस्ती डाल दिया, क्योंकि उस वक्त पुलिस भी होती है, पुलिस बाहर होती है, तो फिर राजेश खन्ना को जाके फाइट करने की क्या जरूरत थी, वहां पे मुझे लगा इलॉजिकल हो गया। पर इसके अलावा पूरी तरह जो मूवी है वो देखने लायक है। तो अगर आप एक हॉरर थ्रिलर में बढ़िया मूवी आप देखना चाहे और राजेश खन्ना जी के भी फैन हो या किम के फैन हो, तो फिर ये आप मूवी देख सकते हैं। मैं इसको रिकमेंड करूंगा फ्रेंड्स, अच्छी एंटरटेनिंग थ्रिलर है और मेरी रेटिंग्स होगी इस मूवी के लिए 4 आउट ऑफ 5। PHIR WAHI RAAT।